अब आप ये अगर तिबबत का इतिहास जानते हैं, तिबबत का भारत की तरफ जुकाओ जानते हैं, दलाई लामा के प्रती तिबबत के लोगों की शद्धा जानते हैं, तो फिर आप ये भी समझ गए होंगे कि शिय जिन्पिंग जब यहां पहुंचे हैं, तो केवल ये प् शाजिश और क्या हो रहा है उसके साथ तिबबत पर दावा किया उसने अब निंगची जाकर गिडगडा रहा है कि हमारे साथ आ जाओ पहले कबजा कर लिया आप कह रहा है हमारे साथ तो आजओ हमारे तो बन जाओ साजिश अरुनाचल में बान बना रहा है और मुंके बल कैसे गिरा है कि बारिश ने एक हज़ार साल का रेकॉर्ड तोड़ा है कुद्रत भी सजा दे रही है किये हुए का रेकॉर्ड रख रही है पानी रोकने का प्लाइन किया ज्यादातर हिस्सा बाढ़ में डूब गया है और ये बता रहा है कि अगर नदियों से एक हद से ज्यादा छेड़ चाड़ होगी तो भुगतना तुमको भी पढ़ेगा पाकिस्तान में सीपेक पर काम चीनी इंजिनियर्स की हत्या काम बन जो इंजिनियर् काम कर रहा है वो भी देख लीज़े किनारे एक तरफ वो सड़कों का निरिक्षन कर रहा है दूसरी तरफ कंभी में मंदू के न जाने जान पर कब बन जाए तालिबानियों को हथियार दिये गए और अब अफगान से अपने करमचारियों को वापस बुलाना पड़ रहा है उसको तो जो उसने किया है आखिरकार उसको भुगतना पड़ रहा है जीडी बक्षी साहब लेकिन अब ये जो उसकी विस्तारवाद की नीती है इंफ्रास्ट्रॉक्टर डेवलप्मेंट तिबबत के लोगों को अपने साथ भरोसे में लेने की कोशिश इसका इसका हश्ट क्या देखते हैं सरा देखे सहाब ये जो विगॉग डैम है जो नियंची में प्रमपुत्र के बोड़ पर यारलूंसंको के बोड़ पर इतना भारी डैम जो वो बना रहा है अपने आप में ये विवाद का भारी बिशय है क्या ड्राउंस्ट्रीम एफेक्ट होगा वो कह रहा है ये अपने आप में एक वो है फिर जो चीन है वो तिबत के लोगों को अपनी फॉज में रकूरूट कर रहा है करने की कोशिश कर रहा है आप को याद होगा उसकी फॉर्थ हाइलेंड मोटराइज डिविजिजन जो वो शिज्यां से लगा के साफने लाया था उनकी हानत उनकी बत्ती बंद हो गई ठंड में उनको अब हटा के दूसरी नई प्रेश डिविजिन लाई गई है और वो ति दूसरी लगाए जो कि उस हाई अल्टिचूड में रह सकते हैं चीन के सिपाही तो इस हाई अल्टिचूड में आने से मना कर रहे हैं आपने वो वीडियो देखा होगा जब धाड़ें मारकर बच्चों की तरह रो रहे थे जब होकुम सनाया गया आप इंडिया के बॉर्ड दस जरूरत है जो दाल में कुछ काला है let's be very clear let's be very clear जो कुछ वहाँ पग रहा है वो ठीक नहीं है अब दो चीज़े है ये आपने ये बात बिल्कुल सही कही है और मैं ये मानता हूं कि जब आप ये कह रहे हैं तो निश्चित रूप से हमारा हमारा जो establishment है वो इसको proactively दे देखे दिने साब चीन दो तीज़े बहुत कर रहा है और सीजरिक पिंक का ये प्लान है वो कर रहा है कि जो बुद्धिजम है वो चाइनीज बुद्धिजम में convert कर रहा है पंचम लामा का जो रपड़ा है जिसको अभी पूरे विश्व के अंदर में और देखे दलाई ला नहीं मानेंगे मगर आप ये मानके चलिए कि जितने भी वहां पर गोमपास थे जितने भी बुद्धिजम के साइंस थे उनको उसने बदल दिया है और जितने भी वहां पर वे मौंग थे जो बुद्धिस्ट मौंग थे जो कि भारत के साथ एक्ट्वल बुद्धिजम के मा करने की जो कोशिश है पहले तो इन्होंने दे दी कुरान अपने तरीके से लिख दी है और मुसल्मानों को जो वहां रहते हैं कहा है कि तुम यह कुरान पढ़ो वह वाली नहीं जो तुम्हारी चलती आई है अब यहां बुद्ध धर्मों के अन्याईयों को ये जो कहा जा रहा है, इसको लिया कैसे जा रहा होगा सिवाट साब, विक्ली? देखो दिनेश इसे में कोई शक नहीं, अगर चीन को टिبیट के साथ लेना है और उसको बारत के साथ आगे लड़ाई लड़नी है तो वो जाते हैं कि टिبیट के लोग उनके साथ रहें और टिb意ट के लोग मिलकु साथ में नहीं हैं, वो दल्लाईलमा के साथ हैं, तो ये जो बुद्धी जम ला रहे हैं वो चीनी बुद्धी जम है उसको वो कनवर्ट करने की ट्राई करें लोगों को थोड़ा सा माइंड ब्रेनवाज करें अभी देखो आप ले ये भी सुना होगा ये स्पेशल फ्रेंटियर फोर्स जैसे अपनी है ऐसी वो भी रेज करें टिबिटन फोर्स से क्योंकि उन्होंने रिलाइज किया है कि जो चीनी है हान पॉपलेशन वो लड़ नहीं सकती हाई अर्टिटूड में लो टंपरेचर में तो ये लोकरों को एक परकार रिकूर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं और उनको ले जा रहे हैं फिर मौंग से उनकी एक परका क्या कोशिश करें टिबट का जो बुद्धिजम है उसको चाइनीज बुद्धिजम की तरफ मगर वो सकस्सफुल नहीं होगा लोग नहीं चाते हैं लोग डलाई नामा को चाते हैं मगर कोशिश पूरी है चीन की और चीन चाता है कि किसी तरीके से जो टिबट की तवर्श पार